कलर ग्रेडिंग के लिए मास्टर स्टोन किसे बोलते हैं? मास्टर स्टोन, देखिए मास्टर स्टोन का मतलब है एक सैंपल स्टोन, एक सैंपल हीरा, सैंपल के तौर पे जिसको रखा गया है। तो हम जानते हैं कलर ग्रेडिंग कैसे होती है। कलर ग्रेडिंग क्या क्या होता है? एक नॉर्मल कलर रेंज में सबसे टॉप का कलर क्या होता है? डी, है ना। ए बी सी कुछ नहीं होता, डी से शुरू होता है, D E F G H I J K L M N, फिर O P P Q Q R S T, इस तरह से जेड तक जाता है। तो कलर एक ऐसी चीज़ है जिसकी मेमोरी बन पाना बहुत मुश्किल होता है, और कलर हमेशा स्पॉन्टेनियस चलता है। स्पॉन्टेनियस, जब हम कलर की थ्योरी समझेंगे बहुत डिटेल में समझेंगे इसको। क्लैरिटी और कट ये दोनों लॉजिक पे काम करता है, कलर लॉजिक पे काम नहीं कर रहा, या पार्शियल थोड़ा सा लॉजिक है, बहुत ज्यादा स्पॉन्टेनियस ऑब्जर्वेशन है कि इस वक्त मुझे क्या लग रहा है। और जब भी हम स्पॉन्टेनियस ऑब्जर्वेशन की बात करते हैं तो वहां पे हमारा पास्ट डेटा अभी के डेटा से वेरिएशन आ सकता है, मेरा सीखा सिखाया हर चीज, हर चीज फर्क आ सकता है। फॉर एग्जांपल स्पॉन्टेनियस डेटा की मैं बात करता हूं, जैसे फॉर एग्जांपल मेरे पेट में गड़बड़ी है, अब बाबा खिंचाव आ रहा है, ओह जाना है मुझे वॉशरूम जाना है, तो क्या मैं चीज को सही एनालाइज कर पाऊंगा? नहीं, नींद पूरी नहीं हुई ढंग से, तो कलर मैं जो देख रहा हूं मेरे को खुद अलग नजर आएगा वो कलर, या सबकॉन्शियस माइंड में कुछ काम चल रहा है, भाई वो पेमेंट आनी है, पेमेंट आनी है, अरे किसी का फोन आना है, हाँ मैं वहीं बैठा हूं पर दिमाग में कुछ और है, है ना। जब तक आपका मन पूरा पूरी शांत ना हो जाए, कोई काम नहीं बचा आपका पीछे, तब आपको कलर, अगर आप सही कलर सही, अ, लाइटिंग में बैठे हैं, ठीक है जी, मन शांत है, तब आपको कलर सही से नजर आएगा, आप सही से उसको ऑब्जर्व कर पाएंगे, एनालाइज कर पाएंगे, आप डायमंड से जुड़ पाएंगे। कलर एक ऐसी चीज है, इसलिए हम कहते हैं कलर ग्रेडिंग इज स्पॉन्टेनियस। सबसे ज्यादा अगर किसी व्यापारी को धोखा होता है, मतलब खरीदने में गलती होती है, वो कलर की वजह से होती है, वो कलर कुछ और समझ लेते हैं। कलर एक ऐसी चीज है, इसीलिए कलर के लिए स्पेशली लैब ने क्या कर रखा है, कुछ सैंपल स्टोन बना रखा है। एक ई कलर का सैंपल स्टोन, एक एफ कलर का sample stone, G H I J K, ऐसे सैंपल, इनको बोलते हैं मास्टर स्टोन या कलर्स मास्टर्स, ऐसा कुछ भी कहते हैं। तो क्या करना है, जैसे एक डायमंड आया, उसको पहले ई से मैच किया गया, उसके पास रख के फिर देखा अरे ना ये तो ई से मैच नहीं कर रहा, ई से तो डार्क है ये, फिर उसको एफ के पास रखा गया, अरे ये तो एफ से भी डार्क है, फिर जी के पास रखा गया, अरे तो जी से भी डार्क है, फिर एच से रखा गया, अरे ये तो एच से बेटर है, तो ये मालूम पड़ा भाई ये तो जी कलर का डायमंड है, ठीक है जी। तो वो जो मैच किया जा रहा है एक मास्टर स्टोन से, that is called master stone. समझा साहब, मास्टर स्टोन किसे बोलते हैं? हाँ, तो मास्टर स्टोन का मतलब है जी एक सैंपल स्टोन, हर कलर का एक सैंपल स्टोन। आज के डेट में अधिकतर ही हर उस कलर ग्रेड का जो सबसे टॉप कलर होता है, जैसे हमने क्लैरिटी की बात करी ना, V V S, V S S I, every grade is a range. जैसे कट की बात करें हमने, हमने कहा excellent is a range, very good is a range, good is a range, वैसे ही every colour is a range except D. D के अलावा डी रेंज नहीं है।
तो आप मान लीजिए G H I J is a range, तो जी का जो सबसे टॉप कलर है वो हो गया जी का मास्टर स्टोन, एच का जो सबसे टॉप का एच है वो हो गया एच का मास्टर स्टोन। समझे आप? तो इसमें और डिटेल में समझेंगे जब हम कलर समझेंगे, बहुत गहराई से समझेंगे। Colour is a very subtle thing, subtle, सूक्ष्म, सेंसिटिव। मास्टर स्टोन होने के बावजूद भी लोगों को धोखा हो जाता है, और उस धोखे का नाम है master eye effect. Master eye effect. Colour एक ऐसी चीज है, हमें पता भी नहीं होता कि हम कब थक गए हैं, कब हमारा दिमाग हल्का से भी टायर्ड है, फटीग्ड है या शांत नहीं है, और हमें वो कलर अलग नजर आता है। जो कल मैंने जिसको एफ देखा, आज मैं इसको एच में अटक गया। एच, मुझे तो एच नजर आ रहा है, मुझे तो एच नजर आ रहा है, एच ही है ये, मैं कॉन्फिडेंट हूँ एच ही नजर आ रहा है। फिर कल देखेंगे, ओह अब तो एफ लग रहा है आज। मैं जी नहीं बोला, मैंने एफ जी एच, मैंने दो शेड नीचे बोला जान के। एक शेड का तो फर्क आ ही सकता है, आता ही है, हर वक्त आता है। कई बार जी दो दो शेड का फर्क आता है, तीन तीन शेड का फर्क आ सकता है। कलर ऐसी चीज है, इसके लिए मास्टर स्टोन्स रखे जाते हैं। लेकिन जब किसी व्यक्ति को थकावट होती है, फटीगनेस होती है, उसको मास्टर स्टोन भी डार्क नजर लगने लगता है। That is called master eye effect. इसलिए कलर बहुत सूक्ष्म चीज है। जब हम कलर की थ्योरी समझेंगे तो इसको और डिटेल में समझेंगे। ठीक है साहब, आपको सवाल का जवाब मिला साहब, व्हाट इज मास्टर स्टोन? जी ठीक है।